हेलो फ्रेंड्स, आपका एक बार फिर से स्वागत है मेरे चैनल Pahadi Bagiya Nainital में। देखिए, अब गर्मियों का सीज़न स्टार्ट हो चुका है, तो गर्मियों के सीज़न में किस तरीके से जो है आप अपने प्लांट की केयर करते हैं, आज मैं आपको वही बताने वाला हूँ। तो देखिए, इस टाइम में जो होता है, गर्मियों के टाइम में आपके घर में बहुत सारे फूल जो हैं वो खिलने लगते हैं और प्लांट में जो होती है बहुत बढ़िया जो ग्रोथ देखने को मिलती है। तो इस टाइम में जो है आपको किस तरीके से अपने प्लांट की केयर करनी है वो मैं आपको बताने वाला हूँ। देखिए, गर्मियों का जो मौसम होता है वो काफ़ी सूखा मौसम होता है। इस टाइम में जो होता है एकदम से प्लांट जो सूखने लगते हैं, तो आप उनमें उसकी जो सॉइल है उसको किस तरीके से नमी बनी रहे तो वो कैसे कर सकते हैं। तो देखिए कि ये मेरे ये सारे प्लांट्स हैं, आजकल जो है मैंने इनमें नीचे से tray रख दी है, क्योंकि दिन में जो होता है वो काफ़ी तेज़ धूप हो रही है और शाम के टाइम में जो होता है हवा चलने लगती है, जिसके कारण जो होता है आपके प्लांट्स जो होते हैं वो सूखने लगते हैं और मिट्टी भी क्या होती है काफ़ी सूख जाती है उस टाइम में। तो इस टाइम में जो है आप वाटरिंग का काफ़ी ख्याल रखें। तो देखिए, गर्मियाँ तब स्टार्ट होती हैं तो लोग बाहर भी जाते हैं, वेकेशंस वगैरह पे चले जाते हैं, तो इस टाइम में बड़ी दिक्कत हो जाती है कि वाटरिंग किस तरीके से करें। तो इसमें जो है आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि जैसे आप कहीं घूमने जा रहे हैं तो काफ़ी टेंशन रहती है कि हमारे प्लांट्स सूख ना जाएं और उनमें पानी कौन डालेगा। तो आज मैं यही बताने वाला हूँ कि किस तरीके से जो है आप अपनी सॉइल में नमी बना के रख सकते हैं और किस तरीके से जो है सॉइल में मॉइस्चर बना रहे, यही सब चीज़ें जो है मैं आपको आज बताने वाला हूँ। देखिए, मैं भी जो हूँ कुछ दिन के लिए कहीं आउट ऑफ स्टेशन जा रहा हूँ, तो मुझे भी ये काफ़ी टेंशन हो रही है कि मैं किस तरीके से जो है अपने पौधों को बचा सकता हूँ और उनमें पानी किस तरीके से जो है मिलता रहे ताकि वो इतने टाइम में जो है वो सूखे ना। तो ये देखिए, ये मैंने अपने जो मदर प्लांट्स थे तो उसके नीचे जो है सब में मैंने tray रख दी है। हालांकि जो मेरे और प्लांट्स हैं बल्ब्स वाले, जैसे एल्स्ट्रोमीरिया वगैरह होते हैं, तो इनको पानी की इतनी ज़रूरत नहीं होती, लेकिन Fuchsia को जो होता वो काफ़ी पानी चाहिए होता। तो देखिए, मैंने इनमें मॉर्निंग टाइम में जो था सब में पानी दे दिया था। तो अब जो है देखिए, मैं आपको प्लेट से दिखा देता हूँ। देखिए कि ये मैंने मॉर्निंग में पानी दिया था, तो अब जो है इन्होंने सारा पानी जो है वो सॉइल ने पी लिया है। तो अब ये प्लेट्स जो हैं ये सूख चुकी हैं। तो अब इनमें जो है किस तरीके से जो है ये इसमें नमी बनी रहे, तो हम लोग क्या करते हैं, इसमें जो है सारी प्लेट्स में जो है वो पानी भर देते हैं। तो देखिए, मैं इस तरीके से जो है अपनी प्लेट्स में जो है पूरा पानी भर देता हूँ ताकि जो है हमारी मिट्टी में नमी बनी रहे और तीन से चार दिन जो है आपको कोई भी पानी डालने की ज़रूरत नहीं रहेगी। अगर आप बाहर जा रहे हैं तो बिल्कुल बेफिक्र होके जाइए, क्योंकि आपके प्लांट्स को जो है वो पानी मिलता रहेगा।
ये देखिए, मैंने कुछ इस तरीके से जो है आप प्लेट्स में पानी भर दीजिए। वाटरिंग जो थी वो मैंने मॉर्निंग टाइम में करी थी, तो इस टाइम में जो है सारे प्लांट्स में मेरे अच्छी देखिए ये सब अभी मिट्टी जो है गीली है। अगर आप ये प्रोसेस अपनाते हैं तो चार से पाँच दिन जो है आपके प्लांट को कुछ नहीं होगा, क्योंकि उनको पर्याप्त पानी जो है वो मिलता रहेगा। देखिए बिल्कुल पास से दिखा देता हूँ, मैंने कुछ इस तरीके से जो है ये प्लेट में जो है पानी डाल दिया और ये पानी जो है चार से पाँच दिन जो है आराम से चलेगा। और इससे क्या होगा, आपके प्लांट जो है वो सूखेंगे भी नहीं और ना ही आपके प्लांट मरेंगे, क्योंकि उनको पर्याप्त पानी जो है वो मिलता रहेगा। तो देखिए ये कुछ मैंने बॉल्स बनाई थी हार्ड बोर्ड्स की, जो पहले वीडियो में मैं इसकी पूरी वीडियो जो है डाल चुका हूँ। तो इसमें भी है कि क्या कर सकते हैं आप जो है इनको दो से तीन घंटा जो है पानी में भिगो के रख दीजिए और जो आपके जो प्लांट के साइड से आप मिट्टी हटा के इसका भी प्रयोग कर सकते हैं। क्योंकि क्या होता है, देखिए गत्ता जो होता है वो बहुत ही बढ़िया पानी जो होता है सोख लेता है अपने अंदर, तो आप इसको भी रख सकते हैं। ये क्या करता है, आपके प्लांट को ठंडा भी रखता है और आपकी मिट्टी में जो है वो नमी भी बना के रखता है। तो आप ये प्रोसेस भी अपना सकते हैं। वैसे तो काफ़ी सारी प्रोसेस होती हैं, लेकिन आने वाली वीडियोस में मैं आपको सारे टॉपिक्स बताऊंगा कि किस तरीके से जो आप अपने प्लांट को बचा सकते हैं। तो आज का टॉपिक था कि किस तरीके से जो है आप प्लेट्स के ज़रिए अपने प्लांट्स को बचा सकते हैं। तो अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो please like, share and subscribe my channel.